तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ samsung की एक सेटिंग के नए अपडेट के बारे में। आपको पता होगा samsung सेटिंग के अंदर एक सेटिंग होती है accessibility setting, जिसके अंदर क्या कर सकते हैं आप विजन, साउंड और भी कस्टमाइजेशन कर सकते हैं accessibility से रिलेटेड। accessibility मतलब कि ऐसी चीज़ों से रिलेटेड जिसको आप कस्टमाइज करना चाहते हैं, लाइक आपको थोड़ी कोई विजन में प्रॉब्लम है तो उसके जो फॉन्ट्स है आपको चेंज करना चाहते हैं, लार्ज करना चाहते हैं और कुछ अच्छे डिटेक्टिंग करना चाहते हैं कि आपको इजीली पता चले, या कुछ सुनने में प्रॉब्लम है उससे थ्रू आप करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। और भी बहुत सारी सेटिंग्स आपको मिलती है accessibility से रिलेटेड। तो उस ऐप के अंदर एक नया अपडेट आया है, नए अपडेट्स के साथ क्या नए चेंजेस किए गए और एक्चुअल में इस अपडेट्स के बाद क्या आपको होने वाला है। चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बता रहा हूँ samsung से accessibility setting के नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए जाना है आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद अगर आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक नया अपडेट अवेलेबल दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा है तो आपको नीचे की तरफ जाना है, यहाँ जाना है आपको यहाँ पर accessibility वाले ऑप्शन पे। accessibility वाले ऑप्शन पे जाने के बाद आपको जाना है अबाउट accessibility पे। यहाँ पर भी अगर आपके पास अपडेट नहीं दिख रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको डायरेक्ट ही जाना है अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक नया अपडेट मिल रहा होगा samsung accessibility ऐप करके। नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको accessibility में एक नया अपडेट आपको यहाँ पर मिल रहा होगा, आप देख सकते हैं ये accessibility में आपको अपडेट मिल रहा है। यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे तो इस अपडेट को कब रोल आउट किया गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं इस अप्रैल को थर्टी फर्स्ट जुलाई 2023 में रोल आउट किया गया है। इसका version number is twenty point three, twenty point sixty three M B का है और वर्जन नंबर is fourteen point one point zero point one point one. तो पहले मैं कर लूँ अपडेट। यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं इस सेटिंग के अंदर कि आप विजिबिलिटी इनहांस कर सकते हैं, improve for visibility by changing the colour and contrast and size. जैसा कि मैंने आपको बताया, आप विजिबिलिटी को इनहांस कर सकते हैं ताकि आप इजीली उसको पढ़ सकें अगर आपके प्रॉब्लम है। हियरिंग इनहांस, अगर आपको कोई सुनने में प्रॉब्लम है तो आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं। Interaction and dexterity allow you to change the touch interaction and other control to suit your needs. तो यहाँ पर इंटरेक्शन और डिस्ट्रैक्शन मतलब कि आप इसको टच को मॉडिफाई कर सकते हैं ताकि आप अच्छे तरीके से अपना टच को यूज कर सकें। And universal switch enable to use switches, आप यहाँ पर एक यूनिवर्सल स्विच करके एक फीचर मिलता है, आप उसको भी इनेबल कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये काम करता है। और भी इसमें बहुत सारे सेटिंग्स होती हैं। ओवरऑल इस अपडेट्स में उन्होंने कुछ नया चेंजेस तो नहीं दिया गया, बट उसकी परफॉर्मेंस को इंक्रीज करिए अगर आप इन फीचर्स को यूज़ करते हैं। और अगर आपको कुछ प्रॉब्लम है इसके यूसेस करने में तो उसको यहाँ पर इन्हांस कर दिया गया है, परफॉर्मेंस को इन्हांस कर दिया गया है और भी अपडेट किए गए हैं ताकि कोई भी बग आपको फेस ना हो। तो आपको इसको अपडेट करने के बाद ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे, जैसे आप ओपन करेंगे आपको यहाँ पर ले जाएगा सेटिंग्स में। यहाँ पर आपको सेटिंग accessibility के अंदर, जैसा कि मैं आपको ले चलूँ दोबारा, आपको यहाँ जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर accessibility में और ये आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे वर्जन नंबर।
तो आपको यही वर्जन नंबर मिलेगा जो कि मैंने अभी रिसेंटली अपडेट किया। यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले ऑप्शन मिलेगा रिकमेंड बाय यूज़, मतलब कि जो भी चीज़ आपने यहाँ पर यूज़ कर रखी है वो सब आपको यहाँ पर मिल जाएगी। सबसे पहले मैंने क्या ऑन कर रखा है, फंक्शनिंग यू आर यूजिंग. मैंने सबसे पहले क्या यूज़ कर रखा है, रिड्यूस ट्रांसपेरेंसी एंड ब्लर। ये क्या चीज़ है, अगर मैं इसको टर्न ऑफ करूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर ये इसका ब्लर वाला ऑप्शन, जैसा कि मैं इसको हटाऊँ तो यहाँ पर आपको ब्लर वाला ऑप्शन नहीं आएगा। इसको बैक करूँ तो आप देखेंगे ये ब्लर ब्लर सा आ रहा है, ये आपको दिख रहा है। तो ये accessibility के अंदर ही होता है। अगर वापस मैं आपको accessibility के लिए सेटिंग पे लेके जाऊँ तो यहाँ पर जो ब्लर वाला ऑप्शन आ रहा है वो इसी के थ्रू आता है, मतलब ब्लर आ रहा है। अगर आप उसको ब्लर नहीं चाहते आपको एडवांस सेटिंग में जाना है, सॉरी यहाँ पर जाना है आपको विजिबिलिटी इनहांस में, और आपको रिड्यूस ट्रांसपेरेंसी एंड ब्लर को ऑफ कर देंगे। जैसे ही आप ऑफ करेंगे तो अब आपको ऐसा स्क्रीन मिलने वाला है। तो इस तरीके से सबसे पहला वाला जो फीचर है ये काम करता है। वापस मैं अगर आपको accessibility में लेके जाऊँ, यहाँ पर आपने जो जो फंक्शन ऑन करके रखेंगे तब आपको मिलेंगे, या फिर कुछ आपको बताने वाला है, जैसा कि आपको बोला turn on dark mode to reduce eye strain by switching the dark background, turn it on and off its quick panel setting. तो आप इसको ऑन कर लीजिए, इससे आपका रिड्यूस हो जाएगी आपकी आई स्ट्रेन का, और चाहे तो आप इसको नोटि क्विक पैनल के थ्रू ऑन या ऑफ कर सकते हैं, आपको सजेशन बता रहा है। और setup to routine automate accessibility function to use, आपको कह रहा है accessibility को आप यूज़ कर सकते हैं रूटीन के थ्रू भी। तो यहाँ तो जो जो आपने इनेबल करा वो मिलेगा। सबसे पहले का मिलेगा टॉक बैक फीचर। तो टॉक बैक फीचर क्या होता है? टॉक बैक फीचर ये होता है कि जब आप इसको ऑन कर लेंगे तो ये जहाँ जहाँ आप टच करेंगे वो आपको बोल के ही सुनाएगा। इसको अगर आप ऑन करेंगे तो इसको ऑफ करना बहुत मुश्किल होता है, तो इसको ऑन मत करना, नहीं तो आपको दिक्कत हो सकती है। जैसे कि मैं इसको ऑन करके दिखाऊं आपको एक बार, मैंने इसको ऑन कर लिया। अब मेरे को जैसे कि अब देखो मैं इस पर क्लिक करूँगा
Talkback on. Off. Talkback. Unlock talkback. Unlock. Check your language. Con- talkback.
तो इस तरीके से ये काम। अब मुझे ऑफ करना है तो मेरे को यहाँ पर बड़ी मुश्किल से ऑफ होगा।
Navigate. Accessibility.
आप देख रहे हैं आप यहाँ पर कितनी मुश्किल से ये ऑफ होने वाला है।
Navigate. Accessible. Accessible. Double tap. Double tap. Talkback. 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 Turn off. Talk. Turn talkback off.
तो इस तरीके से ये वाला फीचर काम होगा, आपने देख लिया। उसके नीचे आएंगे आपको मिलेगा स्पोकन असिस्टेंस। जो भी चीज़ आप स्पोक करवाएंगे या बोलेंगे वो सब यहाँ पर काम होगा। जैसा कि आप चाहते हैं कीबोर्ड आपको बोल के सुनाए तो आप यहाँ पर ऑन कर सकते हैं। ऑडियो डिस्क्रिप्शन हो आप यहाँ पर ऑन कर सकते हैं। तो ये कोई ज़्यादा काम का फीचर मेरे हिसाब से नहीं है। नीचे आएंगे विजुअल इनहांस, जो कि काम का फीचर है। यहाँ पर आपको डिफॉल्ट फॉन्ट्स या बोल सकते हैं, डिफॉल्ट में ऐसी आपको थीम मिलती है, आप चाहे हाई कंट्रास्ट भी लगा सकते हैं थीम। डार्क इसमें आपको देख रहे हैं डिफॉल्ट थीम ऐसी रहेगी। यहाँ पर जाएंगे डार्क मोड वाली थीम, तो dark mode high contrast fonts and high contrast, जैसे कि आप इसको ऑन करेंगे तो आप देखेंगे आपको ये इस तरीके से मिलेगा। ऐसे यहाँ पर जाएंगे लार्ज डिस्प्ले में तो ये लार्ज डिस्प्ले भी हो जाएगा। तो ये आप देख रहे हैं ये विजुअल इनहांस मतलब कि इससे इनहांस होंगी सर्विस, तो आप यहाँ पर इसका ऑन कर सकते हैं।
उसके बाद नीचे आए, पूरी सेटिंग यहाँ पर पूरी चेंज हो चुकी है, अब जाके बिल्कुल सही आई है। उसके बाद हाई कंट्रास्ट थीम में जाएंगे तो आपको वही थीम्स मिल जाएंगी, येलो यहाँ पर थीम्स ऐसी जैसे कि दिखेंगी वैसी थीम्स आपको मिलेंगी। आपको ऐसा थीम लगा लेंगे तो आप यहाँ पर काफ़ी हद तक उसको यूज़ कर सकते हैं। ब्लू और ग्रीन या येलो थीम यहाँ पर मिलती है। हाई कंट्रास्ट फ़ोन कर देंगे तो फ़ॉन्ट यहाँ पर थोड़े हाई हो जाएंगे। हाई कंट्रास्ट कीबोर्ड कर देंगे तो कीबोर्ड्स आपको हाई मिल जाएगा। जैसे कीबोर्ड कैसे हाई मिलेगा मैं आपको बताऊँ, मैंने इसको ऑन कर दिया और अब मैं यहाँ पर कीबोर्ड खोल रहा हूँ तो आपको कुछ कीबोर्ड इस तरीके से मिलने वाला है। अगर आप इसको ऑफ कर देंगे तो कीबोर्ड अलग तरीके से आपको दिखेगा। जैसा कि मैंने इसको ऑफ कर दिया और आप तब खोलेंगे तब ये नॉर्मल काम करेगा। तो इस तरीके से आपको ये ऑप्शन मिलेगा। उसके नीचे जाएंगे हाईलाइट बटन्स, जो भी बटन्स हाईलाइट्स होंगे तो आपको हाईलाइट करके बताने वाला है। जैसे कि मैंने इसको ऑन करा, इसको ऑन करा और कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा जो हाईलाइट होने वाले हैं तो वो आपको हाईलाइट होके बताएगा। तो इसको ऑन करने के बाद आपको जो भी चीज़ में होंगे वो हाईलाइट होके बताएगा। कलर इन्वर्जन, आपको कलर इन्वर्जन मिल जाएगा यहाँ पर। रिमूव एनिमेशन कि जितने भी फालतू के एनिमेशन चलते हैं आप यहाँ पर बंद कर देंगे तो इससे काफ़ी हद तक आपकी चलने की स्पीड बढ़ जाएगी, वो कर सकते हैं। रिड्यूस ट्रांसपेरेंसी एंड ब्लर को ऑन कर सकते हैं ताकि आपको ब्लर और रिड्यूस ना रहे। कलर करेक्शन करना हो तो आप यहाँ पर कलर करेक्शन भी कर सकते हैं अपने हिसाब से, बट मेरा पर्सनल सजेशन है अगर आपके मोबाइल में कलर में कोई इशू ना हो तो उसको ना छेड़ें, नहीं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। उसके बाद यहाँ पर एक्स्ट्रा डिम का ऑप्शन मिलेगा, आप चाहें तो यहाँ पर और डिम कर सकते हैं ब्राइटनेस को। इसके नीचे आएंगे आपको मैनिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा। मैग्निफिकेशन का मतलब कि आप यहाँ पर इसको और बड़ा जूम आउट जूम इन कर सकते हैं। जैसा कि मैंने इसको ऑन कर लिया, ऑन करने के बाद आपको ऑन करने के लिए यहाँ पर क्या फिंगर दिया है, आपको जब भी इसको ऑन करना है दो फिंगर ऊपर करेंगे, ये ऑन हो गया। और आपको कहाँ कहाँ लेके जाना है वहाँ ले जाइए, वहाँ मैग्नीफाई का यूज़ करके आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं ये इस तरीके से यहाँ पर यूज़ होता है। उसके बाद आएंगे मैग्नीफायर, ये यहाँ पर ये थोड़ा अलग है। इसमें क्या होगा, कैमरे के थ्रू आप मैग्नीफाई कर सकेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर इसका शॉर्टकट ऐड ऑन किया है, मैग्नीफायर का शॉर्टकट्स मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आप चाहें जैसा कि ये आप देख रहे हैं इस तरीके से दिखता है और ये कलर ऐसा ही रहता है, इसका रेड कलर ही आएगा और आप यहाँ पर जूम आउट जूम इन कर सकते हैं किसी भी चीज़ को। तो ये चीज़ यहाँ पर आपको मिलती है। उसके बाद बैक आएंगे, आपको मिलेगा पॉइंटर साइज एंड कलर। यहाँ पर आप पॉइंटर का साइज़ भी एडजस्ट कर सकते हैं कि आपको पॉइंटर का साइज़ क्या चाहिए, कलर क्या चाहिए, आप उसका यहाँ पर साइज़ और कलर को एडजस्ट आउट कर सकते हैं। नीचे आएगा फ़ॉन्ट साइज़ और फ़ॉन्ट्स कलर, यहाँ पर आप फ़ॉन्ट साइज़ और बोल्ड यहाँ पर सेट आउट कर सकते हैं। स्क्रीन जूम फीचर भी आप यहाँ पर ऑन कर सकते हैं, जो कि आप इजीली कहीं भी कर सकते हैं, ठीक है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर हियरिंग एनहांसमेंट्स, यहाँ पर आप आएंगे तो जिनको सुनने में प्रॉब्लम होती है उनके लिए यहाँ पर अगर आप लाइव ट्रांसलेशन ऑन कर देंगे तो जो भी चीज़ आएगा सब आपको रीड करके सुनाइएगा। लाइव कैप्शन पे ऑन कर देंगे तो जो भी चीज़ पे आप क्लिक करेंगे वो आपको सुनाएगा।
साउंड नोटिफिकेशन को ऑन कर देंगे तो जो भी नोटिफिकेशन आएगी सब आपको सुनाई देगी। हियरिंग एड सपोर्ट पे करेंगे तो ब्लूटूथ अगर आपने कनेक्ट कर रखा है तो उससे आपको हियरिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। एम्पलीफायर एमाइट साउंड करना चाहेंगे तो आप यहाँ पर उसको एडजस्ट कर सकते हैं। एडॉप्ट साउंड करना पाएंगे तो आप यहाँ पर एड ऑन कर सकते हैं। लाइक प्री डिफाइंड यहाँ पर दिया हुआ है, अगर आप थर्टी ईयर्स के ऊपर हैं तो आप यहाँ पर बूस्ट कर सकते हैं। थर्टी टू सिक्सटी ईयर है वो और भी ज़्यादा बूस्ट कर सकते हैं, और सिक्सटी प्लस है तो और ज़्यादा बूस्ट कर सकते हैं ताकि आपको सुनने में प्रॉब्लम ना रहे। और चाहें तो आप यहाँ पर टेस्ट भी कर सकते हैं। इस पर टेस्ट पर क्लिक करेंगे और वो आपको सुनने के लिए बोल देगा, आपको सुनना, पर इसके लिए आपको हेडफोन लगाना ज़रूरी है। उसके बाद आएंगे म्यूट ऑल साउंड। तो जब भी आपको म्यूट ऑल साउंड करना हो तो आप सिर्फ इसको ऑन कर देंगे तो सारे म्यूट हो जाएंगे, चाहे मीडिया हो चाहे इनकमिंग हो, जहाँ जहाँ साउंड यूज़ होता है सब यहाँ पर ऑटोमेटिक टर्न ऑफ हो जाएगा। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, आपको मिलेगा left mono audio. Mono audio में क्या है, आप यहाँ पर जो भी स्पीकर कनेक्ट करेंगे उसको यहाँ पर स्पीकर मेंटेन कर सकते हैं। Left and right sound balance, यहाँ पर आप साउंड का बैलेंस ऐड कर सकते हैं कि तो यहाँ पर सिर्फ आपको साउंड मेंटेन करना है। जैसे ही आप उसको ऊपर नीचे करेंगे आपको साउंड सुनाने लगने लग जाएगा। राइट हैंड करेंगे तो ज़्यादा आपको राइट हैंड की तरफ से साउंड आएगा, लेफ्ट हैंड करेंगे लेफ्ट हैंड की तरफ से साउंड आएगा। ऐसी फ़ोन स्पीकर में करेंगे तो दोनों में आपको यूज़ करना है, तो आप यहाँ से साउंड एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद आएंगे नीचे इंटरेक्ट एंड डिस्क्रिप्टिव। यहाँ पर आपको सबसे पहले मिलता है यूनिवर्सल स्विच वाला ऑप्शन। इसके लिए आपको अपने मोबाइल को यूनिवर्सल स्विच से कनेक्ट करना होगा, तब आप इसको यूज़ कर पाएंगे। असिस्टेड मेन्यू का ऑप्शन मिलता है, जब आप इसको अलाउ करेंगे तो आपको एक मेन्यू यहाँ पर मिल जाएगा। यहाँ पर आपको एक मेन्यू मेन्यू मिल जाएगा, कहाँ है, तो यहाँ पर आपको असिस्टेड मेन्यू के ऑप्शन को भी चूज़ कर लेना क्या क्या आपको चाहिए, और बाद में आपको ये मिल जाएगा। जैसे कि आपको ये मिल रहा है, आपको असिस्टेंट मेन्यू मिल जाएगा जिसको आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। क्विकली आपको कुछ भी करना हो तो आप यहाँ पर उसको एडजस्ट कर सकते हैं। और भी चाहें यहाँ पर ऐड कोड करना तो यहाँ पर आप यहाँ पर ऐप में भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये आपको मिल जाएगा। उसके नीचे वॉइस एक्सेस में करेंगे तो वॉइस के थ्रू आप अपने मोबाइल को एक्सेस कर पाएंगे, वो यहाँ पर सेट आउट कर सकते हैं। आंसरिंग एंटरिंग कॉल में जाएंगे तो क्या क्या हो जब भी आप कॉल आंसर करें, answer automatically, press volume to answer call, record a call, read a name call loud, सब आप यहाँ पर सेट आउट कर सकते हैं। यहाँ पर इंटरेक्शन कंट्रोल, इंटरेक्शन कंट्रोल इस तरीके के ये होता है कि जब भी आप कोई टच को स्पेशली करते हैं तो वो ब्लॉक हो जाए, उस जगह पे वो टच ना हो, तो आप यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं। टच एंड होल्ड डिले, कितना आप टच करें तो कितनी देर बाद वो रिस्पॉन्स करे। टैप ड्यूरेशन कितनी होनी चाहिए टैप ड्यूरेशन की, ये मतलब ये उस सब चीज़ के लिए है तब आपके मोबाइल में कुछ प्रॉब्लम है तो आप उसको और अच्छे से उसको एक्टिव कर सकते हैं। और अच्छे से इस फीचर को सीखना हो तो उसके लिए मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, इसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, जाके आप देख सकते हैं। यहाँ पर आएंगे एडवांस सेटिंग में आपको मिलेगा accessibility बटन गैजर का ऑप्शन मिल रहा है। तो इसको ऑन करने के लिए आपको, इसको यूज़ करने के लिए आपको सिंपल ही दो फिंगर ऊपर, तो जो भी आपने accessibility ऑन कर रखी है सब आपको यहाँ पर मिल जाएगी। उसके बाद साइड एंड वॉल्यूम की में कुछ आपने accessibility लगाना चाहें तो वो लगा सकते हैं।
वॉल्यूम एंड डाउन की में लगाना चाहें वो लगा सकते हैं। फ्लैश नोटिफिकेशन चाहें तो वो आप यहाँ पर सेट डाउन कर सकते हैं। टाइम टू टेक एक्शन चाहें तो वो यहाँ पर सेट डाउन कर सकते हैं। उसके बाद जो भी चीज़ आपने इंस्टॉल कर रखी होगी जो कि आपके accessibility से रिलेटेड है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। जैसे डायनामिक साउंड मैंने ऑन कर रखा है, डायनामिक सपोर्ट, तो वो आपको बता ही रहा है। बस ओवरऑल ये इस तरीके से काम करते हैं। इस अपडेट में सिर्फ इसके परफॉर्मेंस को अपडेट किया गया या हो सकते हैं उसकी चलने की जो ऑप्शन है उसको अपडेट किया गया। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंक यू सो मच। दोस्तों ये उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, और अगर आपको लगता है कुछ कमी है मेरे वीडियो में तो डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी आप डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पे डीएम करके ही पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिले। और हो सके मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर लेना। Thank you.